जय हिंद दोस्तों, मैं दीपक सर आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आपके बीच लेकर आ गया हूं Class-9th का physics Chapter-2, जिस चैप्टर का नाम है गति, जिसको अंग्रेजी में हम लोग Motion बोलते हैं। ठीक है, तो ये चैप्टर के all topic लेकर आ गया हूँ, पूरा विस्तार से बताऊंगा एक्सप्लेनेशन के साथ, तो शुरू से अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला हमने टॉपिक लिया है कि गति यानी कि Motion बोलते हैं इसको। तो यदि किसी वस्तु की स्थिति अन्य वस्तुओं की अपेक्षा समय के साथ <clears throat> क्या होती है, बदलती है, तो उसे गति में कहा जाता है। ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, गति में कहा जाता है। जैसे चलती हुई गाड़ी हो गया, टहलता हुआ बालक हो गया, व्यक्ति हो गया, मतलब दौड़ता हुआ बालक हो गया आदि। ठीक है, अगला देखते हैं विराम। तो विराम क्या होता है ये जानते हैं। तो यदि किसी वस्तु की स्थिति, ये विराम हम लोग देख रहे हैं, यदि किसी वस्तु की स्थिति अन्य वस्तुओं की अपेक्षा, अन्य वस्तुओं की अपेक्षा समय के साथ नहीं बदलती है तो उसे, उस वस्तु को क्या कहा जाता है, विराम में कहा जाता है। ठीक है, जैसे टेबल हो गया, ये देखिए टेबल जो होता है ऐसे ही पड़ा होता है ना, तो विराम में है। पेड़ ऐसे ही पड़ा हुआ आता है, वो तो चल के कहीं नहीं ना जाता है, तो विराम हो गया। पौधा भी हो गया, ऐसे ही पड़ा रहता है। कमरा भी ऐसे ही, कमरा का दीवार या फिर खिड़की, ये सब ऐसे ही पड़ा हुआ रहता है, अपने से चल के कहीं नहीं जाता है, तो ये सब विराम में कहलाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं गति के प्रकार। तो गति के प्रकार में देखा जाए तो गति चार प्रकार के होते हैं। पहला रैखिक गति यानी कि लीनियर Motion. जब किसी, जब कोई वस्तु एक सीधी रेखा पर चलती है ना, तो उसे रैखिक गति कहा जाता है। जैसे बंदूक से छोड़ी गई गोली, बंदूक से आप गोली छोड़िएगा ना तो एकदम सीधा जाएगा, एकदम सीधा। ठीक है, चाहे ढाल पर सरकता हुआ बालक, तो ढाल पर से भी कोई बच्चा सरकता है तो एकदम सीधा सरकता है। ठीक है, तो ये भी आपका रैखिक गति का उदाहरण हो जाएगा। अब वृत्तीय गति, तो वृत्तीय गति क्या होता है, तो जब कोई वस्तु एक वृत्त पर चलती है, एक वृत्त पर चलेगी ना, तो उसे वृत्तीय गति कहा जाता है। ठीक है, जैसे सूरज के चारों ओर पृथ्वी की गति। ठीक है, सूरज नहीं चलता है दोस्तों, सूरज के चारों ओर पृथ्वी घूमती है। वो कैसा घूमती है, वृत्त की तरफ, एक वृत्त के आकार की तरह। जैसे वृत्त घूम पर घूमता है ना कोई वस्तु, उस तरह से वृत्ताकार घूमता है ना पृथ्वी सूरज के चारों ओर, इसलिए इसको वृत्तीय गति कहा जाएगा। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, या फिर पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा भी घूमती है, तो वो भी आपका हो जाएगा वृत्तीय गति। ठीक है, आगे देखते हैं दोलनी गति। तीसरा देखते हैं दोलनी गति। तो यहाँ पे नंबर में कुछ मिस्टेक है, उससे कोई बात नहीं, ये तीसरा है दोलनी गति। ठीक है ना, इसको तीसरा बताइएगा। तो चलिए, दोलनी गति क्या होता है, तो जब कोई वस्तु एक बिंदु के आगे पीछे या ऊपर नीचे चलती है उसे दोलनी गति कहा जाता है। ठीक है, जब कोई वस्तु एक बिंदु के आगे पीछे या ऊपर नीचे चलती है ना, तो उसे दोलनी गति कहा जाता है। जैसे झूले की गति, जो झूले देखते हैं एक बिंदु के आगे पीछे आगे पीछे करती है। या घड़ी के पेंडुलम की गति, घड़ी का भी पेंडुलम क्या करता है, इस तरह से रहता है, आगे पीछे आगे पीछे करता है, ठीक है। तो ये भी आपका कौन सा गति हो गया, दोलनी गति। अब आवर्त गति देखते हैं चौथा। तो क्या है, जब कोई वस्तु अपनी गति को एक निश्चित समय अंतराल पर दोहराती है, एक समय निश्चित जो होता है उसी पर बार बार उसी निश्चित समय के अंतराल पर बार बार अपनी गति को दोहराती रहती है, तो उसे आवर्त गति कहा जाता है, ठीक है। जैसे सिलाई मशीन के सुई देखें तो सिलाई मशीन का सुई जो होता है एक निश्चित समय के अंतराल पर बार बार एक ही बिंदु पर बार बार दोहराती रहती है ना, इसलिए ये आवर्त गति हो गया। झूले की गति भी वही हो जाएगा, ठीक है। अब राशि की बात करते हैं। तो देखिए अदिश राशि, तो जिस राशि को पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता हो, दिशा की नहीं, केवल परिमाण की, तो उसे क्या कहेंगे, अदिश राशि कहते हैं। जैसे समय हो गया, आयतन हो गया, ऊर्जा हो गया, कार्य इत्यादि। अब सदिश क्या होता है, तो जिस राशि को पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है उसे सदिश राशि कहा जाता है, ठीक है। जैसे वेग हो गया, त्वरण हो गया, बल हो गया, इसमें आपका वेग मतलब इसमें दिशा भी चाहिए और क्या चाहिए, परिमाण भी चाहिए, समझ गए। तो ये सब हो गया, ठीक है। तो वेग भी क्या होता है कि इसमें एक, अ, मतलब दिशा होता है और परिमाण भी होता है कि कितना पर, अ, वेग से चल रहा है, तो यानी कि ये सब सदिश हो जाएंगे, समझ गए, त्वरण बल ये सब। अब देखते हैं इसे किसी अक्षर ए के ऊपर तीर चिन्ह, यानी ऐसे देखिए कैसे तीर चिन्ह लगाया गया, द्वारा सूचित किया जाता है, जहाँ ए क्या होता है, परिमाण को दर्शाता है, समझ गए, और एरो क्या दर्शाता है, सदिश को दर्शाता है, समझ गए। मतलब जैसे है ए है तो ये परिमाण हो गया, इस पर है एरो लगा दिए तो ये दिशा हो गया, यानी दिशा परिमाण दोनों हो गया तो ये सदिश हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं औसत चाल क्या होता है। तो औसत चाल क्या होता है, तो एवरेज स्पीड, तो किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय की गई दूरी और उस समय अंतराल के अनुपात को औसत चाल कहा जाता है। देखिए औसत चाल का सूत्र बताया गया है, तय की गई कुल दूरी बटा तय करने में लगा समय, ठीक है। तो कुल जो समय लगेगा नीचे उससे हम भाग कर देंगे, कुल सम, कुल दूरी में कुल समय से भाग दे देंगे ना, तो जो अनुपात प्राप्त होगा उसी को हम औसत चाल कहेंगे, ठीक है।
अब चाल देखिए, उसको अंग्रेजी में हम लोग स्पीड बोलते हैं। तो किसी वस्तु द्वारा एक छोटे समय अंतराल में तय की गई दूरी और उस समय अंतराल के अनुपात को वस्तु का चाल कहते हैं। जैसे चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो चाल का मात्रक दूरी का मात्रक बटा समय का मात्रक, यानी मीटर पर बटा <clears throat> दूरी का मात्रक मीटर होता है और समय का मात्रक सेकंड होता है, यानी मीटर प्रति सेकंड हो गया चाल का मात्रक, ठीक है। आगे बोलते हैं एक समान चाल। तो एक समान चाल क्या होता है ये जान लीजिए। तो यदि कोई वस्तु बराबर समय अंतराल में बराबर दूरी तय करे ना, तो उसे तो उसे क्या कहेंगे, तो उसे हम वह समय अंतराल कितना भी छोटा हो, चाहे वह समय अंतराल कितना भी छोटा क्यों ना हो, उसे कोई बहस नहीं है, वो एक समान ही चाल कहलाएगा। बराबर समय अंतराल में बराबर दूरी जब तय करेगा ना कोई वस्तु, तो उसको हम चाहे कितना भी छोटा दूरी तय करे उसे, या कितना भी छोटा समय लगे उसे कोई बहस नहीं है, बराबर समय अंतराल में बराबर दूरी तय करेगा तो एक समान चाल कहलाएगा, ठीक है। <clears throat> असमान चाल, इसी का उल्टा कर देना है। यदि कोई वस्तु बराबर समय अंतराल में बराबर दूरी तय नहीं करे तो उसे असमान चाल कहेंगे, ठीक है। सिंपल, वेरी सिंपल, बहुत इजी तरीके से याद हो जाएगा। आगे देखते हैं वेग, वेलोसिटी। तो इकाई समय में किसी वस्तु का विस्थापन वेग अर्थात विस्थापन क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। मतलब इकाई समय में किसी वस्तु का विस्थापन क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। यानी कि वेग का फॉर्मूला हो गया विस्थापन बटा समय, विस्थापन बटा समय, यानी विस्थापन में समय से भाग कर देंगे तो जो अनुपात प्राप्त होगा उसको वेग कहेंगे, ठीक है। किसी वस्तु का विस्थापन और समय के अनुपात को ही वेग कहा जाता है, ठीक है। वेग का मात्रक क्या है, तो देखिए विस्थापन का मात्रक मीटर होता है, समय का मात्रक सेकंड, यानी मीटर प्रति सेकंड। वेग का भी मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। वेग क्या है भैया, तो सदिश राशि है, क्योंकि वेग में दिशा परिमाण दोनों होता है, ये जान लीजिए। त्वरण क्या होता है ये अब समझते हैं। त्वरण तो देखिए समय के साथ वेग में परिवर्तन के दर को त्वरण कहा जाता है। मतलब समय के साथ अगर वेग में चेंजिंग आ रहा है, परिवर्तन हो रहा है, तो क्या है, त्वरण है। समझ गए। त्वरण धनात्मक माना जाता है यदि वेग बढ़ेगा। यदि वेग को बढ़ाते जाएंगे तो त्वरण धनात्मक होगा, यदि वेग को घटाते जाएंगे तो त्वरण क्या हो जाएगा, ऋणात्मक। त्वरण ऋणात्मक होगा यदि वेग घट रहा हो, ठीक है। त्वरण एक क्या है, तो त्वरण एक सदिश राशि है, जानकारी ले लीजिए। त्वरण का सूत्र होता है वेग बटा समय। अब इसका ऐसा ही मात्रक निकाल सकते हैं, तो वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकेंड, और इसमें एक और समय का सेकेंड हो जाएगा तो मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। तो त्वरण का ऐसा मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है, जानकारी ले लीजिए। अब चलते हैं एक समान त्वरण। तो एक समान त्वरण क्या होता है ये जानकारी लेते हैं। तो जब किसी वस्तु के वेग में बराबर समय अंतराल में चाहे समय अंतराल कितना भी छोटा क्यों न हो, बराबर परिवर्तन हो, बराबर परिवर्तन हो, बराबर समय अंतराल में बराबर परिवर्तन हो, चाहे समय अंतराल कितना भी छोटा क्यों न हो, तो उसको हम क्या कहेंगे, एक समान त्वरण कहते हैं। समझ गए। यदि वेग एक समान, एक समान अचर हो तो त्वरण शून्य हो जाएगा। एक समान चाल से अगर मान लीजिए वेग से चल रहा है तो उसका त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। समझ गए। अब जल-, चलते हैं असमान त्वरण। तो यदि बराबर समय अंतराल में बराबर परिव-, अम, यदि बराबर समय अंतराल में वेग में परिवर्तन नहीं हो रहा हो तो उसको हम क्या कहेंगे कि त्वरण असमान है या चर है। ठीक है, तो असमान त्वरण उसको कहेंगे हम। ठीक है, अब चाल और वेग में अंतर क्या है ये जानकारी लेते हैं। तो एक तरफ चाल लिख देंगे, एक तरफ वेग लिख देंगे। अब देखते हैं अंतर अच्छी तरह से, चाल और वेग में अंतर। तो चाल क्या होता है, तो एकांक समय में चली गई दूरी को चाल कहा जाता है। वेग क्या होता है भैया, तो एकांक समय में किसी निश्चित दिशा में विस्थापन को ही वेग कहा जाता है। यह एक सदिश राशि होता है चाल, अदिश, सॉरी, चाल क्या होता है, अदिश राशि होता है, याद रखिएगा। और वेग क्या होता है, एक सदिश राशि होता है। इसे व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, इसे व्यक्त करने के लिए परिमाण दिशा दोनों की आवश्यकता होती है। चाल का सूत्र होता है दूरी बटा समय और वेग का सूत्र होता है विस्थापन बटा समय। ठीक है, हो गया क्लियर। आगे बढ़ते हैं वृत्तीय गति। तो जब कोई वस्तु एक वृत्त पर चलती है ना तो उसे वृत्तीय गति कहा जाता है, हमने पीछे भी बताया था। एक समान वृत्तीय गति क्या होगा, तो जब कोई वस्तु एक वृत्त पर एक समान चाल से चलता है ना तो एक समान वृत्तीय गति कहलाता है। समझ गए। अब थोड़ा सा व्यंजक सूत्र प्राप्त करना है, इसको जानकारी ले लेते हैं। तो एक समीकरण आ जाता है प्रूफ करने के लिए, आपका लघु उत्तरीय में पूछ सकता है कि वेग समीकरण v बराबर u प्लस ए टी सिद्ध करें। सिद्ध करने के लिए आएगा तो आपको इस तरह से चित्र बना लेना है, ठीक है, और जो जो हम माने हैं उसको आपको मान लेना है, ठीक है ना, कि ओ ए की दूरी यू हो गया और बी सी की दूरी क्या है, भी है, ठीक है ना, और इसको हम वेग कहेंगे, इसको हम समय कहेंगे, ठीक है, ये जो भी है चीज़ मान लेना है। ये, ये आपका ए बी हो गया, ई बी हो गया, ठीक है ना, ओ ए हो गया, ये सब आपको देख लेना है, ठीक है। तो अब देखिए ये तो बात समझ गए। अब, अब, अब आप इसको चित्र को अच्छी तरह से बना करके क्या कीजिएगा, अब इसको चित्र को बना करके आगे अब मान लिया कि मान लिया कि एक अक्ष पर क्या है, समय हमने लिया टी, ठीक है, अब वाई अक्ष पर दूरी लिया है क्या, वेग लिया है, मतलब ये वेग क्या है, एक दूरी हो गया वाई अक्ष पर। तो ओ ए को हमने यू माना है, देखिए यू, बी सी को हमने भी माना है, ठीक।
और बी सी बराबर क्या हम देखिए बी सी बराबर क्या लिखा है, B D plus D C, देखो B D plus D C, ठीक है, बी सी बराबर। तो अब यहाँ से बी सी का मान यहाँ पे जो माने हैं भी भर दिया, बी डी को ऐसे ही छोड़ दिया, डी सी को हमने माना है, देखिए डी सी यहाँ से यहाँ तक देखिए दूरी क्या है, इधर देख लीजिए थोड़ा सा यू दूरी है ना, ओ ए, ओ ए क्या है बी डी सी के बराबर है ना, तो यहाँ पे यू भर देंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक मान लेते हैं। अब त्वरण बराबर क्या हो जाएगा, इधर देखिए ये त्वरण बराबर अगर हमें निकालना है, इसको त्वरण बोलेंगे, तो कैसे निकालेंगे, तो बी डी, ये देखिए बी डी ये लंब और ये आधार बटा ए डी, ठीक है ना, लंब बटे आधार हो जाएगा। त्वरण निकालना हो ये तो क्या हो जाएगा, ये लंब बी डी, ये आपका लंब क्या हो जाएगा बी डी और ये आधार ए डी, यानी कि कितना, तो बी डी को हम ऐसे ही छोड़ दे रहा हूँ, ए ई ए क्या है ए डी, ए डी के मतलब क्या है ओ सी, ओ सी मतलब क्या है टी है, तो वही टी लिख दिया, ए बराबर त्वरण को ए से डिनोट कर दिया। अब ये वाला मान कहाँ, तिर्यक थोड़ा गुना कर लेते तो बी डी का मान निकल के बटा एक लगाएंगे, ठीक है, तो तिर्यक गुना करेंगे तो बी डी में एक से तो बी डी, ए में टी से तो क्या हो गया ए टी, यानी बी डी बराबर क्या आ गया ए टी आ गया। अब इसको हम समीकरण एक में भर देंगे तो भी बराबर क्या है ए टी रख दिए और इधर क्या था यू, अब थोड़ा सा उलट कर लिख देंगे तो you plus क्या हो जाएगा ए टी भी बराबर, प्रूफ हो गया। ऐसे ही प्रूफ करना है। अब देखिए इसी तरह से विस्थापन का सूत्र प्रूफ कर रहा हूँ। विस्थापन समीकरण एस बराबर U U T plus half A T square सिद्ध कर रहा हूँ, तो वही चित्र बना देना है उसी तरह से, और <clears throat> देखिए उसी तरह से इसमें मान लेना है। और इसके बाद में एस बराबर यानी कि एस क्या हो जाएगा, विस्थापन निकालना है मेरे को, तो क्या हो जाएगा ओ ए बी सी, यहाँ पे पहले ओ ए बी सी का, बी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे, ओ ए बी सी ये वाला समलंब चतुर्भुज इसका क्षेत्रफल, और इसके बाद में त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी डी कौन दिख रहा है, तो आपका A B D, A B A B D ये वाला, ये वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। तो आपको ये आप ये वाला क्षेत्रफल निकाल देना है और दोनों को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा विस्थापन। तो वही लिखा हूँ ओ ए, देखिए ये वही इसका समानांतर और इसका क्या हो जाएगा ओ सी, ये देखिए ओ सी, ठीक है ना, ओ ए डी सी होना चाहिए था, ओ ए यहाँ पे डी कर लीजिएगा, ओ ए डी सी, ठीक है, ओ ए डी सी कर लीजिएगा। ओ ए डी सी का क्षेत्रफल, तो ये, ये आपका क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका आयत, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है लंबाई गुने चौड़ाई, तो इसका ओ इसका लंबाई क्या हो जाएगा तो ये मान लीजिए इसका चौड़ाई हो गया और इसका लंबाई ओ ए तो इसका चौड़ाई हो गया और ओ सी इसका लंबाई हो गया, यानी you into T, और एक बटा दो हो जाएगा इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, और ए डी इसका क्या हो जाएगा आधार, और ये बी डी इसका लंब। तो वही निकाला हूँ एक बटा दो, वही ए डी का मान ए टी लिख दिए, और <clears throat> बी डी का मान कैसे निकलेगा, चूँकि यहाँ सूत्र होता है ना बी डी बराबर हमने निकाला था पीछे उसके आगे क्या बी डी का मान यहाँ से देखिए क्या है बी डी, चित्र में देखिए ये बी डी है, तो बी डी आपको निकालना है तो टोटल क्या, टोटल आपने क्या माना है भी माना है, ये देखिए टोटल भी है, तो टोटल में से आप क्या करिएगा इसको यू को हटा दीजिएगा, यानी भी में से यू को घटा दीजिएगा तो आपको बी डी आ जाएगा, तो वही भी माइनस यू लिख दिया गया है, ठीक है। और आगे इसको बढ़ाया गया है तो यू टी एक बटा टू इसको गुना कर दिया गया, नहीं इसका मान होता है ए टी, तो देखिए भी माइनस यू के जगह ए टी भर दिए, आगे हम सीख चुके थे ना, तो वहाँ पे ए टी भर दिया, तब यहाँ पे गुना कर दिया तो क्या आ गया U T plus half A T square S बराबर प्रूफ हो गया, ठीक है। थोड़ी सी दिमाग लगाना है, आ नहीं तो मैं एक बार आपको इसको अच्छी तरह से बोर्ड पे एकदम फेस टू फेस लेकर आऊँगा यूट्यूब पर प्रूफ करने के लिए। तो इसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना है कि थोड़ा सा और अच्छी तरह से मैं बोर्ड पे भी इसको समझा दूंगा, ठीक है, एकदम सिखा के छोड़ूंगा। ऐसे भी आप समझने का प्रयास कीजिए, अगर आ, आ, आ जा रहा है, मैं समझाने का पूरा कोशिश कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है तो इसको एकदम अच्छी तरह से नोट कर लीजिए, बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए। अब देखते हैं विस्थापन, वेग विस्थापन समीकरण, वेग विस्थापन समीकरण, ठीक है। तो देखिए वेग विस्थापन समीकरण तो वी स्क्वायर बराबर U square plus two A सिद्ध करना है। तो समलंब चतुर्भुज पहले हम क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है ना। तो समलंब चतुर <clears throat> चतुर्भुज का क्षेत्रफल ए बराबर क्या हो जाएगा, एस बराबर, यहाँ पे समलंब चतुर्भुज बराबर बराबर का चिन्ह छूट गया है, देख लीजिएगा, एक बटा दो ऊंचाई गुने समानांतर भुजाओं का योग, ठीक है ना। तो एक बटा दो और, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ऊंचाई, ऊंचाई क्या हो गया तो इसका ओ सी, ये देखिए इसका ऊंचाई हो गया टोटल, ये समलंब चतुर्भुज है ना, ये पूरा, ये पूरा, तो ये इसका ऊंचाई हो गया, और इसके समानांतर भुजाओं का योग यानी कि ओ ए, ये ओ ए हो गया और ये हो गया बी सी, ठीक है। तो वही किया गया है और इसमें मान भर दिया गया है, ठीक, बट दो और ओ सी का मान देखिए यहाँ पर टी है और ओ ए का मान क्या है, यू माने थे इसको, और बी सी का मान कितना माने हैं, भी माने हैं, तो इस सब हमने क्या कर दिया यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक है, रख दिया। आगे बढ़ेंगे, इसको गुना करा दिया, एक बटा दो और यहाँ पर टी, टी का मान, टी का मान यहाँ से हम निकाल लिए। देखिए यहाँ से देखिए, चूंकि ये फॉर्मूला है ना यहाँ से, तो यहाँ से देखिए निकाला हमने, तो टी का मान कितना निकाला, देखिए यहाँ से सूत्र होता है ये, ये हमने टी का मान निकाल लिया, तो कितना है we minus you बट्टे ए, ठीक है ना। चूँकि v बराबर क्या हो रहा है, u plus ए टी हो रहा है, तो अगर आप t निकालना चाहेंगे तो v माइनस यू करिएगा, इधर लाइएगा तो, और उधर ए टी। अब यहाँ से t निकालिएगा, क्या निकालना है मेरे को, t निकालना है, तो t निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, तो ये आपका ऊपर चल जाएगा v माइनस यू अब बटा ए, ठीक है ना। तो वही तो हमने निकाला है, वही निकाला है v माइनस यू बटा ए। अब ये t का मान यहाँ पे पुट कर दे रहा हूँ, तो देखिए पुट कर दिया गया और पहले से ये था। अब v माइनस यू और v प्लस यू, यानी a plus b a minus b a square minus b square यानी v square minus u square लिख दिया गया। अब इसको तिर्यक गुना कराइएगा ना तो आपका आंसर आ जाएगा। तो क्या किए, ये टू ए में इस एस से गुना कर दिया था, टू ए एस हो गया और v square minus u square इधर बच गया, देखिए, ठीक है। अब क्या किया गया कि अब ये टू ए एस और ये यू स्क्वायर था ना, तो इधर माइनस में आया, इधर आया तो प्लस हो गया यू एस वी स्क्वायर। अब इसको उलट कर लिख दिया तो वी स्क्वायर बराबर u square plus two A S, proof हो गया यही सूत्र, ठीक है। तो इसमें जो भी आपका देखिए, इसमें जो भी आ, आपका आ, क्या था all topic था, वो उसको हमने पूरा विस्तार से बताया। तो अब देखिए दोस्तों ऑब्जेक्टिव, पहला क्वेश्चन है किसी वस, किसी समय अंतराल में विस्थापन का परिमाण उस समय अंतराल में वस्तु द्वारा डॉट होगा तो तय की गई दूरी से कम हो सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, ठीक है। तो इसको सेकंड में निकालना है, एक सेकंड में निकालना है, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करेगा तो इसका दस मीटर आंसर आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका सॉल्यूशन मैं न्यूमेरिकल जब क्वेश्चन बताऊंगा ना तो उस समय बताऊंगा। यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के वेग वर्ग के अनुक्रमानुपाती है तो हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, वस्तु एक समान चाल से चल रही है। आगे देखते हैं, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती है तो, तो हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, वस्तु का त्वरण अचर है। यदि एक सरल रेखा में 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से गतिशील किसी वस्तु का त्वरण 4 मीटर प्रति सेकंड हो तो 2 सेकंड के बाद उसका चाल कितनी हो जाएगी, तो 28 मीटर प्रति सेकंड। ये भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, जब इसका सॉल्यूशन न्यूमेरिकल कराऊंगा ना तो उस समय आपको समझ में आ जाएगा।
किसी कार, क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसी कार की चाल 10 सेकंड में 20 किलोमीटर प्रति घंटा है से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है तो उस कार के त्वरण क्या होगा? तो 0.83 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ये हो जाएगा। ये आप न्यूमेरिकल जब बताया जाएगा तो समझ जाइएगा। अब अगला क्वेश्चन है, यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ सरल रेखा हो तो दोनों राशियां क्या हो जाएगी? तो अनुक्रमानुपाती होती है। दिए गए दूरी समय ग्राफ चित्र में चाल का मान क्या हो जाएगा? तो आठ मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। आप इसमें ग्राफ से देख सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं नौ नंबर क्वेश्चन। देखिए तो नौ नंबर क्वेश्चन है कि उपयुक्त वेग समय चित्र से वस्तु का त्वरण क्या हो जाएगा? तो तीन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसके लिए चित्र देख सकते हैं, ऊपर देखिए चित्र बताया गया है, ठीक है ना। तो इस चित्र के हिसाब से उसमें आंसर बताया गया है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, दिए गए वेग समय ग्राफ के अनुसार वस्तु द्वारा पहले चार सेकंड में तय की गई दूरी हो जाएगी, कितना हो जाएगी? साठ मीटर हो जाएगी। या आप चित्र के अनुसार देख लीजिए। अगला है एक समान वृत्तीय गति में क्या हो जाएगा? तो चाल क्या हो जाएगा? अचर और अचर और वेग चर हो रहते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति भी मैं बता देता हूँ। विस्थापन की दूरी को क्या कहा जाता है? वेग कहा जाता है। विस्थापन के दर को, दूरी को चाहे हाँ वेग कहा जाता है। त्वरण का ऐसे मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। दूरी समय ग्राफ की ढाल गतिमान वस्तु की चाल देती है। एक समान चाल से गतिमान वस्तु के लिए चाल समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर एक सरल रेखा में होती है। वेग समय ग्राफ के नीचे का क्षेत्रफल वस्तु का विस्थापन देता है। यदि कोई वस्तु किसी निश्चित दिशा में एक समान त्वरण से गतिमान हो तो उसका समय ग्राफ एक क्या हो जाएगा? सरल रेखा होगा। तो इसमें हमने पूरा all topic कवर किया, ऑब्जेक्टिव और रिक्त स्थान भी बताया, ठीक है। कैसा वीडियो लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए और मेरे साथ बने रहिए ताकि मैं अगले चैप्टर जल्दी लेकर आपके लिए आऊँ, ठीक है।